हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। इस समय तो ना फेस्टिवल सीज़न चल रहा है तो हर तरफ़ बस मीठा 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 ही चल रहा है और बनाते खाते हुए ना बहुत बोरिंग सा हो गया था। तो मैंने सोचा चलो कुछ चटपटा बनाते हैं। तो मेरे घर में रखा था हक्का नूडल, जिसे मैंने एक पैन में रख दिया है पानी अच्छे से उबलने के लिए। फिर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल दिया है, थोड़ा सा नमक डाल के इसे हम अच्छे से बॉईल करेंगे। मतलब दो से तीन मिनट तक जैसे पूरा पानी गर्म होगा। अगर आप पहले से पानी गर्म कर लेंगे तो आपके नूडल मतलब गलते नहीं हैं। और अगर नूडल के साथ पानी गर्म करते हैं तो नूडल गलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। और ये देखिए मेरे नूडल बहुत अच्छे से पक गए थे। इसे पानी को मैंने तीन चार बार धुल लिया है, ठंडे पानी से धुल लिया। फिर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल मैंने इसके ऊपर से लगा दिया ताकि जो हमारे नूडल्स हैं ना बिल्कुल खिले खिले से रहें, जैसे बाहर स्ट्रीट स्टाइल में मिलते हैं, आपस में चिपके नहीं। और इसे मैंने बीच बीच से फैला फैला के तेल लगा के रख दिया है। और हम बना रहे हैं फास्ट फ़ूड तो इसके लिए हमें आयरन की ही कढ़ाई लेनी है, क्योंकि इसमें ज़्यादा टेस्टी बनता है। और ये मैंने थोड़ा पत्ता गोभी काट लिया था, थोड़ा बारीक बारीक सा लहसुन और शिमला मिर्च। जितना आप इसमें लहसुन का यूज़ करेंगे, उतना ज़्यादा अच्छे से टेस्ट आएगा। फिर मैंने कढ़ाई में तेल डाला, तेल मेरा बहुत अच्छे से जब गर्म हो गया था, हमने शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, लहसुन डाल के इसे पकाएँगे हाई फ्लेम पे। और मतलब भूनना बहुत नहीं है, बस इसे इसका कच्चापन निकालना है, इसे हल्का फुल मतलब फुल फ्लेम पे इसे मुझे सौटे करना है। और ये देखिए, जब हमें लगेगा कि इसका कच्चापन ख़त्म हो गया और तेल को हम कढ़ाई में चारों तरफ़ से पहले से फैला देंगे, क्योंकि कढ़ाई हमारी बहुत गर्म है और जैसे हम तुरंत से नूडल डालेंगे ना तो कढ़ाई में इधर उधर चिपकने लगते हैं, जो कि चलाने के टाइम ना मतलब टूटने के, टूट जाते हैं। फिर नमक मैंने पहले भी डाला था तो उस हिसाब से हम टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे। थोड़ा मैंने डाल दिया है विनेगर, सोया सॉस और केचप डालेंगे भर के जितना आपको पसंद है। और हम अपने बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उस हिसाब से डाल रहे हैं। और अगर आपको कुछ और एक्स्ट्रा पसंद है तो वो भी डाल सकते हैं। फिर डाल दिया एक पैकेट भर के पास्ता मसाला। मसाले को मैंने बहुत अच्छे से मिला लिया, फैला लिया है। और फिर हम नूडल्स डाल देंगे। ये बहुत अच्छे से ठंडे और खिले खिले से थे। इसे डाल के मतलब मसाले को हमें प्रॉपर मिलाना है थोड़ी देर तक चलाते हुए फैला फैला के, क्योंकि ये जो नूडल्स है, नूडल्स में बन, बनाने में जो हमें लगता है मेहनत का काम बस यही रहता है, मसाला मिलाना, बाकी कुछ नहीं रहता है। और इसे मैंने दो चम्मच की सहायता से फैला फैला के बहुत अच्छे से मिला लिया, भून लिया है और बिल्कुल मेरा प्रॉपर स्ट्रीट स्टाइल बन के नूडल्स तैयार हो गया है चाउमीन। और इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है, केचप डालेंगे और थोड़ा सा हरा चटनी डालेंगे और ये देखिए बिल्कुल अच्छे से तैयार होगा। इस तरह से आप भी अपने घर में जब कभी फास्ट फ़ूड खाने का मन करे झटपट से बना लीजिए, झटपट बन भी जाता है। और कभी कभी तो चलता है कि हम भी इस तरह का बहुत अच्छे से खा सकें, बाहर से तो मतलब ज़्यादा अच्छा रहता है। और हाँ अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोग देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं। चलो फिर क्या है, बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक की बाय बाय।